ग्रीन और तिलक ने मिलकर मुंबई का स्कोर 13 वे और में 100 रन बनाए जब हैदाबाद की तरफ से 15 और पूरे हुए तो मुंबई तीन विकेट के नुक्सान पर 130 रन बना चुका था अच्छी सिर्टी में पहुँच चुका था इसान और तिलक ने विकेट का पतन रोका बलकी मुंबई का स्कोर भी रोटेट किया मुंबई अब 180 के आसपा स्कोर खड़ कर सकता है ग्रीन और वर्मा ने मिलकर 50 रन की पार्टनर सेप की जिसने ग्रीन 49 रन वर्मा 31 रन पर खेल रहे थे मुंबई का स्कोर 150 पार हुआ उसी सतरवी ओवर में भूनेशुर कुमान ने वर्मा का विकेट लिया वर्मा की सांधार बेटिंग का अंथ हुआ तिलक ने 37 रन बनाए दो चोक्गे और चार चग्गे की मदद से जब 17 ओवर पुरा हुआ तो मुंबई का स्कोर 4 विकेट पर 152 रन बन चुका था चार विकेट के नुक्सान पर डेविड मैदान में आये तीन ओवर में मुंबई कितना ज्यादा रन बन बतोडता है वो देखना होगा नटरा जन 28 ओवर लेकर आये ग्रिन के सामने ग्रिन ने लगाता तीन चोग्गा लगा कर 33 बोल में हाफ सैंचोरी पूरी कित तुरंत छग्गा लगाया अंतिम बोल पर एक रन लेकर स्ट्राइक अपने पास रखी अठारवी ओवर में 18 रन चुरा लिया 19 ओवर भुने सोर कुमार लेके आये ग्रिन और डेविड इस ओवर को बिलकुल खेल नहीं पाये और सिर्फ 6 रन मिले हैदराबाद के बोलरों ने सुरू में जो दबाव मुंबई पर डाला था मुंबई ने दबाव से हटकर अंतिम बोल पर डेविड का पाचवा विकेट तो गिरा मगर वहाँ तक 192 रन का बड़ा स्कोर करने में सफल रहा हैदराबाद के जेसर ने दो कुमार नट्राजन ने एक एक विकेट लिया मुंबई की तरफ से इसान ने 31 बोल पर 38 रन वर्मा 17 बोल पर 37 रन बनाए वही ग्रिन 40 बोल पर 400 रन बनाकर नोट आउट रहे 193 का टारकेट हैदराबाद को एचीव करना जरूरी था पॉइंट टेबल में आगे जाने के लिए ब्रुक और अगरवाल तोनों मिलकर हैदराबाद को जीत दिलाने मैदान आए मगर ब्रुक 9 रन बना सके रहुल जिपाड़ी भी केवल 7 रन बना पाए दोनों विकेट ड्रेशन ने लेकर हैदराबाद को बड़ा जटका दिया कैप्टन मेकराम भी 17 बोल पर 22 रन बना कर केमरोन ग्रीन का शिकार बने प्यूस चावला जो बाकी थे उसने अभी सिक सर्मा को एक रन पर ही प्यावेलेन लोटने पर मजबूर किया देखते देखते दस ओवर में चार विकेट पर 76 रन बना पाया हैदराबाद तेरवी ओवर में हैदराबाद ने 100 रन पूरे किया अब जीत के लिए 93 रन चाहिए मुंबई के बॉलर अच्छी बॉलिंग कर रहे है ऐसी बॉलिंग ही तो मुंबई जीत जाएगा हैदराबाद को जीतना है तो विकेट बचा कर रन रेट बढ़ाना ही पड़ेगा बाहें कगरवाल और कलाशेन आज जमकल खेड रहे थे दोनों के बीच पच्छा सन की पार्टनर्शिप भी हुई वग चार रन जुनने के बाद 16 बोल खेलकर कलाशेन 36 रन बना कर पीश चावला का दुस्सा सिकर बना 14 ओवर के अंत में हैदराबाद ने 123 रन बनाए 5 विकेट के नुक्सान पर जब 15 ओवर पूरे हुए हैदराबाद के 6 विकेट गीर चुके थे और 133 रन बनाया अब 5 ओवर में 60 रन चाहिए थे हाला कि अग्रवल की विकेट ने हैदराबाद के लिए राष्ता मुश्किल बनाया 12 रन का एवरेज मुश्किल नहीं था मगर अवसंभव नहीं था 17 ओवर में मेरेडित ने जेशन का सत्व विकेट लिया 17 ओवर पूरी हुई हाधाबाद का स्कोर 150 पर पहुँचा अठारा बॉल पर तैता लिश्रन चाहिए अठार विवर में हाधाबाद ने 19 रन लिये मगर सुन्दर का विकेट का नुक्सान हुआ अब दो ओवर में सिर्फ 24 रन बनाने थे 19 ओवर लेकर ग्रीन आये सिर्फ 4 रन दिये है हैधाबाद को अब अन्तिम ओवर में 20 रन करने थे तैन्दूल का जो दुसा मेच खेल रहे थे रोहित ने उसको बहुत बड़ा जिम्मा देते हुए अन्तिम ओवर दिया अन्तिम ओवर में 5 बड़ डाले उस ओवर में हेधाबाद ने दो विकेट गवाए जिसमें समध रन आउट हुए नवमी विकेट का पतन पाचवा बड़ तैन्दूल करने डाला पूने सुरकोंड का अन्तिम विकेट लिया जो तैन्दूल करके कारकेदी का पहला विकेट था जो मुंबई इंडियस 14 रन की जीत में योगदान दिलाने वाला बन गया मुंबई इस जीत के साथ 5 मैच में 3 जीत के साथ 6 पॉइंट लेकर 6 स्थान पर पहुँच गया